रविवार को दुबई में खेले गए मैच में भारत को 10 विकेट से पाकिस्तान ने हरा दिया है। आपको बता दें, भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ इक्यावन रन बनाए थे, जिसे पाकिस्तान के ओपनर्स ने ही बनाकर किसी दिक्कत के बिना जीत लिया ये पूरा मैच। ऐसा पहली बार हुआ है जब पाकिस्तान ने भारत को किसी वर्ल्ड कप मैच में हराया हो या इतनी बड़ी हार दी हो। ऐसे में भारत की इस हार के ऐसे वो क्या कारण रहे जिसकी वजह से पाकिस्तान को काबू में रख पाना मुश्किल हो गया और विराट की टीम इस मुकाबले में कहां चूक गई, आपको ये समझाने की कोशिश करते हैं। आपको बता दें कि कप्तान विराट कोहली की किस्मत ने एक बार फिर से साथ नहीं दिया। पाकिस्तान के खिलाफ इस महामुकाबले में विराट कोहली ने टॉस गंवा दिया और इसी के साथ भारत की हार भी तय हो गई थी। अगर पिछले आठ मैच का रिकॉर्ड देखें तो साल 2018 के बाद टी ट्वेंटी में भारत ने उन सभी मैचों को गंवाया है जहां उसने पहले बल्लेबाजी करते हुए 160 से कम रन बनाए हैं। रविवार को भी ऐसा ही हुआ। भारत ने टॉस हारा और पहले बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ एक सौ इक्यावन रन ही बनाए। भारतीय टीम को सबसे बड़ी उम्मीद उसके ओपनर्स से थी, लेकिन इस बड़े मुकाबले में रोहित शर्मा और केएल राहुल पूरी तरह से फेल रहे। रोहित शर्मा तो पहले ही बॉल पर आउट हो गए और एक भी रन नहीं बना पाए। वहीं केएल राहुल भी सिर्फ तीन रन बनाकर आउट हो गए। ऐसे में पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी ने की शानदार बॉलिंग के आगे भारतीय बल्लेबाज पूरी तरह से फेल रहे। ओपनर्स के फेल होने का प्रेशर ही रहा कि भारत तेजी से रन नहीं बना पाया। दिल्ली विश्वविद्यालय में आज स्पेशल कट ऑफ जारी होगी। आपको बता दें, इसके तहत उन छात्रों के पास ये विशेष अवसर है जिन्हें पिछले तीन कट ऑफ में दाखिला नहीं मिला है। ऐसे में छात्र इस कट ऑफ में अपने मन पसंदीदा कॉलेज और कोर्स में दाखिला ले सकते हैं और अपना सपना पूरा कर सकते हैं। आपको बता दें, अब तक DU में सत्तर हजार से ज्यादा सीटों पर साठ हजार से ज्यादा दाखिले हो चुके हैं। ऐसे में DU प्रशासन के मुताबिक सोमवार को स्पेशल कट ऑफ जारी होने के बाद मंगलवार सुबह यानी कल 10 बजे से बच्चे एडमिशन लेने के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऐसे में छात्रों के पास 26 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक 12 बजे तक का समय है आवेदन करने के लिए। इसके बाद कॉलेजों को 28 अक्टूबर शाम 5 बजे तक छात्रों के दाखिलों को मंजूर करना होगा। वहीं छात्रों के पास 29 अक्टूबर शाम 5 बजे तक एडमिशन की फीस जमा करने का अवसर रहेगा और पिछली कट ऑफ के मुकाबले इस बार छात्राओं के पास दाखिले के कम दिन रहेंगे। इससे पिछली कट ऑफ की बात करें तो तब छात्रों के पास आवेदन करने के लिए चार दिन का समय था, जबकि इस बार सिर्फ दो दिन का समय ही दिया गया है। ऐसे में स्पेशल कट ऑफ में उन छात्रों के पास दाखिले का विशेष अवसर रहेगा जिन्हें अभी तक तीन कट ऑफ में दाखिला नहीं मिला है और वो छात्र इस कट ऑफ में दाखिले के लिए आवेदन भी कर सकते हैं। हालांकि छात्रों के पास कॉलेज और कोर्स बदलने का अवसर नहीं रहेगा। इस कट ऑफ के तहत जिन छात्रों को जिस कॉलेज और कोर्स में दाखिला मिलेगा वो उसे आगे जारी होने वाली कट ऑफ में नहीं बदल सकेंगे। ऐसे में विश्वविद्यालय की ओर से छात्रों को सलाह है कि दाखिला लेने से पहले छात्र कोर्स और कॉलेज सुनिश्चित भी कर ले।